S-block element S-block में हमने 2 groups रखे हैं 1st group जिसमें कि हम Hydrogen, Lithium, Sodium, Potassium, Rubidium, Cesium और Frenchium इन elements को रखते हैं अब सबसे बड़ी बात परिशानी तब आती है जब आपको इनके नाम याद नहीं होते हैं और इनके atomic number याद नहीं होते हैं एक magic number में आपको बताता हूँ जिसे याद रखें और ये number रहे हैं का 2, 10, 18, 36, 54 ये number है इस periodic table में जितनी inert gases हैं अक्री gases उनके 2 for helium, neon, argon, krypton, xenon और redon chemistry में जितने भी element हैं वो सभी elements इस orientation को अच्यू करने के लिए काम कर रहे हैं अब हमें इनका नाम याद रखने के लिए एक short trick बना ली हमने और हम इसे कहेंगे हे ली ना की ruby से friendship इस तरह से आप हे ली ना की ruby से friendship ये short trick elements के symbol याद करने के लिए अगर आप बात आती है इनके atomic number याद करने की तो हम जानते हैं hydrogen इस periodic table का पहला element है बाकी elements के atomic number हमें ये magic number देगा helium अगर 2 है तो उसमें 1 unit बढ़ा दे 3 atomic number lithium का हो गया 3 इसी तरह से neon अगर 10 था तो sodium बना 11 आरगन 18 तो potassium 19 क्रिप्टाउं 36 तो rubidium 37 जीनों चोपन तो cesium पच्छपन और रेणॉंच यासी तो फ्रेंच याम 87 इस तरह से हम एस ब्लॉक के group 1 के जितने element हैं उनका नाम और उनके संकेत और उनके परमाण उक्रमाण तीनों चीज़ें याद कर लेते हैं अब दूसरा group जिसमें हमने बैरिलियों magnesium calcium strontium barium और redium इन elements को रखा है इनको याद करने के लिए हमने एक short trick बना ली है उसे हम कहेंगे बेटा मांगे कार स्कूटर बाब राजीब थोड़ा सा आजीब लगेगा किन्तु एक ऐसी trick होना चाहिए जिससे हम easily हमारे माइंड में उन चीज़ों को set कर सकें अब इनके atomic number हम अगर याद करना चाहें तो 3 से 1 unit increase करें 4, 11, then 12, 19, then 20, 37, then 38, 55, then 56, then 87, then 88 तो इस तरीके से हम S block elements के जो atomic number है, उनके symbol है और उनके जो नाम है वो बड़े आसानी से याद कर सकते हैं barium, magnesium, calcium, strancium, barium और radium तो यह S block का इसी तरह से हम देखते हैं P block के लिए क्लिक बहुत